नमस्कार गुरुखपूर नीज में आप सभी का स्वागत है मैं हूं मुहम्मद तप्रीज सिद्धी की हरपूर बुधट थाने के पुलिस ने महिला के हत्या करने के आरोप में अव्यूक्त को ग्रिफतार किया है जिसके समद में स्पी साउथ अरुन कुमार सिंग ने बताया कि मुगबिर की सूचना पर एक अव्यूक्त को ग्रिफतार किया गया है की पहचान चंदर शेखर उर्फ नवीन सिंग पुत्र सौन सिंग निवासी ग्राम सोन बरसा बाबु थाना हरपूर बुधट जनपद गुरपूर के रूप में हुई है स्पी साउथ ने बताया कि अव्यूक्त के उपर हत्या का मुकदमा पंजी कृत था जिसको ग्रिफतार कर जेल भेज दिया गया ग्रिफतारी करने वाली पुलिस टीम में हरपूर बुधट थाना परभारी संदीप यादो उपने रिच्छक मनीश तिरपाटी उपने रिच्छक महमत खादिर, हेड कॉंस्टेबल विनोत कुमार, कॉंस्टेबल सचिन कुमार, पारस कुमार, सुधाकर यादो शामिल रहा इस समझ में गोरखपुनी से बात करते हुए स्पी साउथ अरूर कुमार सिंग ने का घटना स्थल निरिक्षण हुआ परिष्ट अधिकारी गण भी वहां पहुंचे और मृतका के भाई जो अपनी स्वसुराल में रहते थे इकलवते भाई हैं वह आये और उन्होंने एक तहरीर दिया जिसमें उन्होंने गाउं के ही एक सरावी प्रवित्य के विक्त को उसने दविस दे करके जब इस नामजद अभियुक्त को पकड़ा तो पता चला कि उसने अपना जोरु श्रीकार किया महिला से उसकी काफी निकटता थी कई वरसों से वो उससे कुछ पैसे चाहती थी जो उसने नहीं दिया था और यह लगातार अपनी जमीने बेच रहा था जिसकी वज़ा से उसने कहा कि जमीने बेच करके दूसरों को देते रहते हों अब मैं इस बात को पूरे गाउं में परचारित करूँ पर नामतर उस हाट टाक्स में विकलांग महिला की सारीरिक कमजोरी का लाव उठा करके इसने उसी की स्टिक जिसके सहारे वो चलती थी उ उसे सर पर वार किया जिससे वो लहुलुआन हो गई और एक दोवार और करके उसने पूरी तरह से उसे खून से लगपत कर दिया और महिला की महुत हो गया सवेरे भी ये हमदर्द बन करके वहाँ था लेकिन जैसे ही डाग स्कौाड की पता चला की आ रही है डाग स्कौाड के आने की सूचना पर ये वहाँ से किसक गया कि डाग उसे कहीं पकड़ने ले और यही फिर राज खुल जाये लेकिन अपराद छिपता नहीं है कहीं न कह कोई न कोई evidence मिलता है और इसी आधार पे सभी गाहों के अधिकांस लोग और बादी ने इस पे जो आसंका व्यक्त की थी पुलिस में पकड़ा और इस घर्टना का खुलासा हुआ है इसे नियाई के अभिरक्षा में जेल भेजने के लिए माननी नियाले के समख्ष ले करके जारे है